अन्म्टीवी को सब्सक्राइब करे प्रेस करे बेल आइकोन और पाये मुंबाई, नाभी मुंबाई एवं बॉल्यूड की ताजा तरीन खबरे अब ये मुंबाई महानगर पाली का क्षेत्र में दिन प्रती दिन कोवीड मरीजों की संख्या बढ़ रही है अब ये मरीजों का आकड़ा 6,823 हो गया है जिस कारण अब नाभी मुंबाई मनपा आयुक्त अन्ना सहब मिसाल ने नाभी मुंबाई मनपा क्षेत्र में 3 जुलाई से 13 जुलाई तक लॉकडाउन घोशित किया है नाभी मुंबाई महापाली का क्षेत्र मदे मागिल काई दिऊसा मदे विशेस्था लॉकडाउन रिलीज केला नंतर शहरा मदे पोजेट्यूप रुणांची संख्या वाड़ता है त्या संदर्बाद महापाली का तरफे सर्व उपायजना करने तेता है ततापी या संक्रमनाची साख्री तोड़ाई ची असेल तांखी यचा मदे आप लेला कही प्रभावी स्टेप्स त्या ठीकानी घेना आवश्य का है त्या मुले ही साख्री तोड़ने साथी अपन नुवी मुंबई महापाली का क्षेत्रा मदे तीन जुलाई 2020 चा मध्यरात्री पासुन मंजेच चार तरखेला पहाटे पासुन ते तेरा जुलाई 2020 मध्यरात्री परिंत या कालावधी दर्म्यान लॉकडाउन जाहर के लेला है बता दे कि इस लॉकडाउन में एपीमसी मार्केट ठाने बेलापूर अउदगी क्षेत्र का समाविश नहीं किया जाएगा सभी होट्सपोट क्षेत्रों में लॉकडाउन का सक्ती से पालन किया जाएगा इस लॉकडाउन के दर्मिया जो नियम होगे वो इस प्रकार है बसेस एवं ट्रेन सुविधा केवल अत्यावशक सेवा देने वाले व्यप्तियों के लिए शुरू रहेगी सार्वजनिक परिवहन सेवा, टैक्सी एवं आटो रिक्षा को अनुमती नहीं होगी सभी अंतराज्जिय बस एवं प्रवासी वहतुक सेवा को अनुमती प्रदान नहीं की जाएगी केवल बाहर से आकर बाहर जाने वाले टूरिस्ट वाहनों को अनुमती प्रदान की गई है सभी नभी मुंबई कर अपने घरों में ही रहेंगे एवं केवल ज़ादा ज़रूरी काम हो तो ही घरों से बाहर निकलेंगे सरकारी कारियाले कम से कम कर्मचारियों की उपस्थिती में शुरू रखने की अनुमती होगी लॉकडाउन के समय कौन से अलस्थापन शुरू रहेंगे जीवन अवश्यक वस्तु जैसे दूद, बेकरी, किराना दुकान, सबजी के दुकान सुबह नौ बजे से शाम पांच बजे तक खुले रहेंगे बैंक, एटियम, बीमा एवं संभन्दित सुविधाय, प्रिंट एवं इलेक्ट्रोनिक्स प्रसारमाध्यम, आईटी, टेलिकॉम, पोस्ट, इंटरनेट एवं डेटा सेवा कुरुशी संभन्दित वस्तु की दुकाने एवं उनकी आवक जावक को अनुमती रहेगी फार्मसिटिकल्स एवं वाइदिक्य उपकर्नों के साथ आवश्यक वस्तुओं के ई-कॉमर्स वितरन को अनुमती होगी पेट्रोल पंप, एलपीजी, गैस, तेल एजनसी, उनके गोदाम एवं संभन्दित वहतुक कारियों को अनुमती प्रदान की गई है बता दे कि लौकडाउन के कारिकाल में नियमों का उल्हंगन करने वाले व्यक्ति एवं संस्थाओं पर साथ रोक अधिनियम 1897 आपत्ती व्यवस्तापन अधिनियम 2005 में उल्हेक किये गए धारा 51 से 60 एवं भारतिय दंड सहीता धारा 188 के तहट कारवाई की जाएगी पाली का आयुक्त अन्ना सहब मिसाल ने सभी नवी मुंबई करों से ये अपील किया है कि लौकडाउन के दौरान सभी नियमों का पालन कर लौकडाउन सफल करे ताकि कोरोना संक्रमन की श्रुंखला को खंडित किया जा सके ब्योरो रिपोर्ट अनेम टीवी न्यूज रिपोर्ट अनेम टीवी नियूज